Nishikant Dubey का लोकसभा स्पीकर को पत्र, राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई। संसद में पीएम मोदी पर आरोपों को लेकर कार्रवाई की मांग की गई। विशेष अधिकार हनन के तहत कार्रवाई की मांग की गई। राहुल गांधी ने सदन में झूठ बोला, ये कहा Nishikant Dubey ने। राहुल ने पीएम पर बिना तथ्यों के आरोप लगाया है, इसलिए Nishikant Dubey ने मांग की है कि राहुल गांधी पर कार्रवाई होनी चाहिए। तो देखिए, फिलहाल बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं इस वक्त की, जहां संसद में राहुल गांधी द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगाए गए आरोपों को लेकर Nishikant Dubey और मुखर हो गए हैं। उनका फिलहाल ये कहना है कि राहुल गांधी पर कार्रवाई होनी चाहिए। lok sabha speaker को उन्होंने एक पत्र लिखा है, राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई। संसद में पीएम मोदी पर आरोपों को लेकर कार्रवाई की मांग की गई है। साफ तौर पर Nishikant Dubey का यह कहना है कि जो भी आरोप राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगाए हैं वो बिल्कुल निराधार है, उनका कोई मतलब नहीं है और उसका कोई तथ्य नहीं है, इसलिए ये बयान बिल्कुल निराधार है, बिना किसी सबूत के लगाए गए हैं, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। lok sabha speaker को उन्होंने पत्र लिखा, पत्र के जरिए उन्होंने कार्रवाई की मांग की है राहुल गांधी पर। तो फिलहाल ये बड़ी अहम जानकारी हम आपको बता रहे हैं। राहुलों के फिलहाल आरोपों पर Nishikant Dubey ने पलटवार किया है। विशेष अधिकार हनन के तहत कार्रवाई की मांग की गई। राहुल गांधी ने सदन में झूठ बोला है, Nishikant Dubey ने यह कहा। राहुल ने पीएम मोदी पर बिना तथ्यों के आरोप लगाने का काम किया है, इसलिए उन पर कार्रवाई होनी चाहिए।